दोस्तों, बॉलिवुट की मश्यूर अभिनेतरी काजोल की बेटी नियासा देवगन जो की इन दिनों खूप चर्चरा में बनी हुई है, नियासा अभी एक अभी नेतरी नहीं है, बलकि सोशल मीडिया पर काफी एक्टिव रहती हैं, जिसके चल्दे अपनी शादी को लेकर बहुत जादा लाइम लाइट में च्छाई हुई हैं, जिहां, खबरे आ रही हैं कि यह जल्दी अपने होने वाले बॉइफरेंड के साथ करने वाली है शादी, लेकिन हम आपको बता दे कि अभी नेतरी काजोल की बेटी नियासा देवगन ने अपने बॉइदान्त महाजन के साथ घरवालों से चुपके कर ली है सगाई, तो आकिरकार उन्होंने ऐसा क्यों किया है और क्या सचमुच की है उन्होंने सगाई, आज हम आपको इस बारे में बताएंगे, अगर आप भी जाना चाते हैं तो बने रहे वीडियो के अंग तक, दोस्तो अभी नेतरी काजो की बेटी नियासा देवगन, जो की अपनी मा और अपनी फामिली से देहत प्यार करती है, तो वही आजकल यह है बहुत ही लाइम लाइट का हिस्सा बने हुई है, क्योंकि यह है अपने बॉइफरेंट के साथ, और हम आपको बता दे कि जल्दी कबर आ रही है कि इन्होंने चादी के लिए भी कह दिया है, तो वही साथ ही हम आपको बता दे कि इन्होंने अपने माता पिता से चुपकर अपने बॉइफरेंट के साथ कर लिए सगाई, जी हाँ दोस्तों आप बिल्कुल सही सुन रहे हैं, अभी रेतरी काजल की बेटी नियासा देवगन ने अपने बॉइफरेंट विदात महाजन के साथ एक मंदीर में जाकर की है सगाई, जी हाँ इन्होंने अपनी सगाई में बहुत जादा इंजोई किया है, लेकिन अभी इन्होंने घरवालों को नहीं बताया है, और इन दोनों ने फैसला किया है कि दोनों एक साथ अपने घरवालों क को इस बारे में बताएंगे और साथ ही एक दुस्रे से शादी कर अपना घर भी बिसाएंगे तो दोस्तो आपकों अभी नेत्रि काजल की बेटी इन्डिया सादेवगन के शादी का कितना बेसाइश से इंतजार है आप हमें अपनी राय कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर दे और साथ ही वीडियो के लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले थैंक्स वर वाचिंग